Hello everyone, good morning. I am Nandini. Welcome to our channel WiFi study with Nandini, जहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं 9 फरवरी तो 2023 के करंट अफेयर के बारे में। तो आइए देखते हैं क्या है हमारे पास। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है सुप्रीम कोर्ट में पाँच नए जजों की नियुक्ति के लिए। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक कोलिजियम बनाया था जिसके हेड थे हमारे सीजेआई डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है ना। तो अब ये पाँच जज कौन कौन से हैं, इनकी लिस्ट दी गई है जिनके नाम आप देख सकते हैं। अच्छा, अभी अगर हम वर्तमान में बात कर लें तो हमारे पास एक सीजेआई है यानी मुख्य न्यायाधीश है और उसके अलावा 27 न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट में। कितनी क्षमता है यानी कितनी पोस्ट है जो न्यायाधीशों की है, तो चौंतीस है। लेकिन अब जब ये पाँच जजेस नियुक्त कर दिए जाएँगे तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जो जज होंगे उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, बत्तीस हो जाएगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि अभी गोल्डन बुक अवार्ड्स 2023 रिलीज करा गया है, जिसमें हम देखते हैं कि इस लिस्ट को जब आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि भारत के बहुत सारे लेखकों की इसमें इसमें बुक्स आपको दिखेंगे। अच्छा, गोल्डन जो बुक अवार्ड है इसकी स्टार्टिंग करी गई थी 1944 में, यानी पहला जो संस्करण है वो 1944 में हुआ था और 90, 1943 में डिसीजन लिया गया था कि इस तरीके का अवार्ड दिया जाएगा। भारत की तरफ से अगर हम बात करें तो एक पैनल बनाया गया है जिसमें भारत में पिछले साल यानी पचहत्तर हजार बुक्स को प्रकाशित किया गया था, जिसमें से नॉमिनेट किए गए कुछ बुक्स को, और इसके लिए एक पैनल बनाया गया। उस पैनल के जो सदस्य थे वो कौन थे? डॉक्टर कैलाश बिजानी, डॉक्टर दीपक परबत और मुरली सुंदरम, है ना। और इसके अलावा ये जो अवार्ड है वो किस किस फील्ड में दिया जाता है, तो लोगों में फिक्शन, नॉन फिक्शन, कविता और बच्चों की किताबों सहित साहित्य की जो जितनी विधाएँ हैं उसको मिश्रित रूप से इसमें ऑब्जर्व किया जाता है, देखा जाता है और फिर सेलेक्ट किया जाता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो सबसे पहले जो सबसे इम्पॉर्टेंट बुक है वो है जेके राउलिंग की Fantastic Beasts the Secrets of Dumbledore, इसको सेलेक्ट किया गया। साथ में ही हम इनकी बात कर लेते हैं रक्सिन रस्किन बॉन्ड की। इनकी बुक जब आती है तो वो बहुत ज़्यादा फेमस हो जाती है एग्जाम में, तो इनकी जो बुक है वो how to live your life, इसको भी सेलेक्ट किया गया है। इसके अलावा पीडीएफ टेलीग्राम पर डाल दी जाएगी, वहां से आप इस लिस्ट को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और साथ ही वीडियो को पॉज करके भी आप लिस्ट को अच्छे से पढ़, पढ़ सकते हैं। हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि डब्ल्यूपीएल यानी महिला प्रीमियर लीग का जो पहला सेशन है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा 4 मार्च से 26 मार्च के बीच में। और आपको बता दें कि इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल पूरे विश्व का सबसे बड़ा लीग है और इसके बाद दूसरे नंबर पे कौन हो जाएगा, महिला प्रीमियर लीग डब्ल्यूपीएल। और इसका, इसके लिए बीसीसीआई ने पहले ही सारी जो फॉर्मेलिटीज हैं वो कंप्लीट कर ली, कर ली थी और इसके बारे में मैंने आपको पिछले कुछ वीडियो में बताया भी था।
अब यहाँ पर हम देखते हैं कि कौन कौन सी टीमें आएँगी यहाँ पर? तो Mumbai Indians, Gujarat Giants, Lucknow Warriors, Royal Challengers Bangalore और दिल्ली कैपिटल्स की टीमें शामिल होंगी। और ये जो टूर्नामेंट होगा वो मुंबई के डी वाई पाटिल स्टेडियम और ब्रेबोर्न स्टेडियम में खेला जाएगा। साथ में आपको बता दें कि इसके लिए 1500 खिलाड़ियों का रजिस्ट्रेशन किया गया था, जिसमें फाइनल जो शॉर्टलिस्ट हुए थे वो 409 खिलाड़ी हुए थे। अब इसमें से 246 खिलाड़ी भारतीय हैं और 163 दूसरे कंट्रीज़ के हैं और आठ जो है वो सहयोगी देशों के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं फ्रांस के डिफेंडर राफेल वरेन के बारे में, जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास ले लिया है और ये जो है पिछले 10 सालों से फ्रांस की टीम का हिस्सा थे और इन्होंने कई सारे फीफा विश्व कप खेले हैं, जैसे 2014, 18, 22 का खेला है और इनका जो रूस में 2018 में विश्व कप हुआ था उसमें जब फ्रांस जीती थी तो उसमें इनका विशेष रोल था। नेक्स्ट बात कर लेते हैं निर्वाचन आयोग के बारे में। हमने 25 जनवरी को अपना मतदाता दिवस सेलिब्रेट करा था और जिसका उद्घाटन किसने किया था? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने करा था। उस समय बात की गई थी कि एक गीत रिलीज़ करा जाएगा, है ना? और उस गीत का नाम क्या है? मैं भारत हूँ, हम भारत के मतदाता हैं। अब इस गीत को प्रॉपर हिंदी और बंगाली सहित 12 भारतीय क्षेत्रीय भाषाओं में इस गीत को रिलीज़ कर दिया गया है, जिसको सुभाष घई फाउंडेशन के साथ चुनाव आयोग मिलकर जिसको बनाया है। नेक्स्ट बात करते हैं कि हमें पता है कि इंडिया एनर्जी वीक सेलिब्रेट किया जा रहा था कहाँ पर? बेंगलुरु में, ठीक है ना? तो इस इस टाइम पर जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, उन्होंने ये बोल दिया कि 20 परसेंट इथेनॉल मिश्रित पेट्रोल को लॉन्च कर दिया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र के द्वारा। अब थोड़ा हम इसको समझ लेते हैं कि ये इथेनॉल क्या है। सबसे पहले कि ये एक तरीके का मिक्स्ड ऑयल है है ना, एक ईंधन है, मिक्स्ड ईंधन, जिसमें 20 परसेंट इथेनॉल होगा और जो 80 परसेंट है वो पेट्रोल होगा। तो इसका जो फ़र्स्ट चरण है, यानी जो इसका पहला स्टेप है, वो स्टार्ट कर दिया गया है। भारत के 15 शहरों को कवर किया गया है इसमें और इसके तहत क्या किया जाएगा, इथेनॉल को मिलाया जाएगा पेट्रोल में। अच्छा, पहले की अगर हम बात करें तो पहले भी ये काम हो रहा था, लेकिन 10 परसेंट इथेनॉल मिलाया जा रहा था और 90 परसेंट पेट्रोल था, लेकिन अब इसको 20 परसेंट कर दिया गया है। तो ये पहले भारत के 15 शहरों में स्थापित किया गया है और साथ में ही जो 11 भारत के राज्य हैं और केंद्र शासित प्रदेशों के जो चौरासी पेट्रोल पंप हैं वहाँ पर एथेनॉल उपलब्ध होगा, यानी जो ये मिक्स्ड ईंधन है वो उपलब्ध होगा। ई ट्वेंटी फ्यूल के बारे में एक इंट्रोडक्शन दे देते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि देखो ये जो इसका उद्देश्य है वो क्या है। ये उद्देश्य है कि कार्बन की जो मात्रा है वो कम की जाए, पर्यावरण की सुरक्षा की जाए और साथ में ही जो पेट्रोल का और डीजल का हम आयात करते हैं तो उसकी मात्रा क्या हो जाए, कम हो जाए, यानी भारत का जो राजकोषीय घाटा है वो कम हो जाए, ठीक है ना। तो अब इसमें हम देखते हैं कि जो फर्स्ट हमने स्टेप उठाया था उसमें 10 परसेंट इथेनॉल मिला रहे थे और 90 परसेंट क्या था, पेट्रोल या डीजल था।
अब हमने क्या किया है, अब हमने स्टार्ट कर दिया है कि 20 परसेंट एथेनॉल होगा और जो 80 परसेंट का हिस्सा होगा वो क्या होगा, पेट्रोल होगा, ठीक है। भारत में वर्तमान में जो इथेनॉल का उत्पादन है, जो कैपेसिटी है भारत के उत्पादन करने की, वो एक हज़ार सैंतीस करोड़ लीटर है, ठीक है, जिसमें 700 करोड़ लीटर गन्ने पर आधारित है और तीन सौ सैंतीस करोड़ लीटर अनाज पर आधारित है। यानी जो हम ये एथेनॉल बनाएँगे वो किससे बनाएँगे, तो वो हम गन्ने से बना रहे हैं और अनाज से बना रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इसके फायदे बताए गए हैं, जिसमें मैंने पहले ही आपको बताया था कि पर्यावरण के फ्रेंडली है ये, कार्बन का उत्सर्जन कम होगा, जो राजकोषीय घाटा है वो कम होगा और एक तरीके से पर्यावरण को फायदा ज्यादा है तो लोगों की सेहत पर भी इसका असर पड़ेगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं 9 फरवरी से 23 मार्च तक एक बौद्ध यात्रा इस, अ, निकाली जा रही है, किसके द्वारा, कोरिया गणराज्य की सांगवोल सोसाइटी के द्वारा। अच्छा, ये क्या है, तो ये यात्रा में वो तीर्थयात्री शामिल होंगे जो बौद्ध धर्म से संबंधित स्थल, भगवान बुद्ध से संबंधित जो उनकी जगहें हैं उनकी यात्रा की जाएगी। 108 बौद्ध यात्री तो सिर्फ कोरिया गणराज्य के हैं और इसमें ये जो यात्रा है वो तिरालीस दिन तक चलेगी और 1100 किलोमीटर से अधिक की यात्रा की जाएगी, जो 9 फरवरी से लेकर 23 मार्च तक ऑर्गेनाइज किया जा रहा है भारत और नेपाल में, यानी जो भारत और नेपाल के जो बौद्ध धर्म से संबंधित स्थल हैं उनकी यात्रा करी जाएगी। इसमें स्पेशली बौद्ध अनुयायी जो है तीर्थ यात्रा के दौरान बोध गया, नालंदा विश्वविद्यालय, महापरिनिर्वाण मंदिर, राजगीर, रामभर स्तूप और लुम्बिनी का दौरा करेंगे। अच्छा, हम कुछ बौद्ध धर्म से संबंधित कुछ फैक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं या उन जगहों के बारे में बात कर लेते हैं। बौद्ध गया वो जगह थी जहां पर बोधि वृक्ष है, जहां पर भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने करवाई थी, तो गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा करवाई गई थी, जो उस टाइम का सबसे प्रसिद्ध और सबसे ज्यादा पुराना विश्वविद्यालय था, जहां पर विदेशी भी आकर शिक्षा ग्रहण करते थे। महापरिनिर्वाण मंदिर वो जगह था जहां पर भगवान बुद्ध की मृत्यु हुई थी और यहीं पर 6.1 मीटर ऊंची ऊंची जो है मूर्ति मिलेगी, जिसमें भगवान बुद्ध लेटी हुई पोजीशन में है। राजगीर क्या है? राजगीर जो है एक ऐसी जगह है जो जैन, बौद्ध और हिंदू तीनों धर्म के लोगों के लिए एक तीर्थ के रूप में पूजनीय है। रामभर स्तूप वो जगह है जहां पर भगवान बुद्ध का अंतिम संस्कार किया गया था और जिसका निर्माण मल्ल राजा के द्वारा कराया गया था, इस स्तूप का निर्माण। लुम्बिनी नेपाल में स्थित है और लुम्बिनी वो जगह है जहां पर भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था।
नेक्स्ट बात करते हैं कि जो नासा है वो उसकी जो ऑल इलेक्ट्रिकल विमान एक्स फिफ्टी सेवन है, अब उसको तैयार कर दिया है उड़ान भरने के लिए। ये एक इस तरीके का विमान है जो लिथियम आयन बैटरी के द्वारा जो एनर्जी जनरेट होगी उसके द्वारा चलेगा, यानी एक इलेक्ट्रिकल विमान है। इसका मुख्य उद्देश्य है कि किस तरीके से तेजी से उभर रहे इलेक्ट्रिकल एयरक्राफ्ट बाजारों के लिए मानक तय किया जाए। मतलब अगर ये सफल हो जाता है तो इलेक्ट्रिकल बेस्ड जो एयरक्राफ्ट हैं उनकी मार्केटिंग बढ़ जाएगी, है ना। नासा की स्थापना के बारे में बात कर लेते हैं तो वॉशिंगटन डीसी में संयुक्त राज्य अमेरिका के 29 जुलाई 1958 को हुआ था इसका जो स्थापना, और इस, इसके संस्थापक कौन थे तो ड्वाइट डी आइजनहावर के द्वारा इसकी स्थापना करी गई थी। नेक्स्ट बात करते हैं इंदौर नगर निगम के बारे में। जो मध्य प्रदेश का इंदौर शहर है वो क्या कर रहा है, ग्रीन बॉन्ड जारी कर रहा है। इसके लिए वो क्या करेगा कि वो जो एनएसई है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, उस पर रजिस्टर्ड कराएगा इसे। कब, 10 फरवरी से 14 फरवरी के बीच में ये जो नगर निगम है वो बंद हो जाएगा और इसके लिए कोशिश है कि 244 करोड़ रुपए जुटाए जाए। इस, अब ये क्यों किया जा रहा है, तो जैसा कि ग्रीन बॉन्ड है तो इसका जो संबंध है वो सौर ऊर्जा से है। सौर ऊर्जा के लिए एक सौर यंत्र तैयार किया जाएगा जो 60 मेगावाट कैपेसिटी का, की ऊर्जा का उत्पादन करेगा, जिससे इंदौर शहर को फायदा होगा और 5 से 6 करोड़ रुपए का जो बिजली का बिल है वो इंदौर शहर का बचेगा। ठीक है, अब इस ग्रीन बॉन्ड के जरिए जो नवीकरण ऊर्जा, स्वच्छ परिवहन, स्थायी जल प्रबंधन आदि की जो सुविधाएँ हैं वो भी उपलब्ध कराने की कोशिश की जाएगी इंदौर नगर निगम के द्वारा। तो ये देश का पहला ऐसा नगर निगम बन गया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं टीसीएस के बारे में, जिसको फॉर्च्यून ने सबसे ज्यादा एडमायर्ड कंपनी की लिस्ट में शामिल किया है और ये बिल्कुल टॉप पर है। ये जो आ, ये जो लिस्ट जारी करी जाती है उसमें कंपनियों से रिलेटेड मूल्यांकन, इनोवेशन, सामाजिक जिम्मेदारी, प्रबंधन की गुणवत्ता, वैश्विक प्रतिस्पर्धा, प्रतिभा प्रबंधन, उत्पादकों सेवाओं की गुणवत्ता जैसे जो स्टैंडर्ड हैं वो देखे जाते हैं। और इसके साथ साथ में ही बता दें कि जो टीसीएस है वो दुनिया के कुछ सबसे बड़े निगमों के साथ साथ में अपने नवाचार, विकास और परिवर्तन की जो इनिशिएटिव जो लिए गए इसके द्वारा, उसके लिए इसको नामित किया गया है, चुना गया है। टीसीएस क्या है? टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, जिसका मुख्यालय मुंबई में है। स्थापना 1 अप्रैल 1968 में करी गई थी फकीर चंद्र कोहली कोहली और जे आर डी टाटा के द्वारा। ठीक है, और वर्तमान में इसके जो सीईओ हैं वो कौन है? राजेश गोपीनाथ नाथन है।
भारत दुनिया का सबसे अधिक दूध उत्पादक देश बन गया है, ठीक है। अब ये काम भारत ने किस तरीके से किया, तो देखो राष्ट्रीय पशुधन मिशन चलाया गया है, जिसमें फीड फीड और चारा विकास है ना, इसमें उपमिशन के रूप में काम करता है, जिससे पशुओं के लिए बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ, चारा की उपलब्धता और उस तरीके की जो संस्थाएँ हैं, जो दूध से रिलेटेड सहकारी समितियाँ हैं, उनका बहुत बड़े पैमाने पर निर्माण किया गया था, जिसकी वजह से ये देखा गया कि वैश्विक दुग्ध उत्पादन में 24 प्रतिशत जो योगदान है वो सिर्फ भारत का है। इसलिए भारत जो है दुनिया का सबसे बड़ा दूध उत्पादक देश बन गया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं जुपिटर के बारे में, जिसकी न्यूज़ हमने कल भी पढ़ी थी और हमने बताया था कि जो 12 चंद्रमा है वो खोजे गए हैं स्मिथसोनियन एस्ट्रोफिजिकल ऑब्जर्वेटरी के द्वारा, जिसमें से जो नौ चंद्रमा है वो काफी दूर है इससे और बृहस्पति के जो परिक्रमा की दिशा है उसके विपरीत दिशा में चक्कर लगाते हैं और तीन जो है इसी के घूमने की दिशा में चक्कर लगाते हैं। साथ में ही जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जैसे जो हमारा जुपिटर है, सैटर्न है, यूरेनस है और नेपच्यून है, इनको जोवियन ग्रह कहा जाता है। कौन सा ग्रह कहा जाता है? जोवियन ग्रह कहा जाता है, क्योंकि जो इनका निर्माण हुआ है वो कोई ठोस सतह नहीं इनमें पाई जाती है। इनका निर्माण हाइड्रोजन और हीलियम से बनी गैसों के द्वारा हुआ है, यानी ये जो हाइड्रोजन और हीलियम के से बने जो गैस हैं उसके बड़े-बड़े गोले हैं ये। और इसके विपरीत पृथ्वी, बुध, शुक्र और मंगल, इनको स्थलीय ग्रह कहा जाता है। किसको? पृथ्वी, बुध, शुक्र और मंगल को। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, फोन पे ने देश के बाहर भी यूपीआई भुगतान सेवा शुरू कर दी है। यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, जिसको हम यूपीआई कहते हैं। अब ये बाहर यानी विदेश में किसके द्वारा कराया जाएगा? तो विदेश में ये वॉलमार्ट के द्वारा कराया जाएगा। फोन पे की स्टार्टिंग करी गई है और भारतीय फिनटेक ऐप से करी जाएगी। इस ऐप का नाम क्या होगा? वॉलमार्ट के द्वारा जो फोन पे की सेवा शुरू की जाएगी तो उस, इस ऐप का नाम होगा भारतीय फिनटेक ऐप, है ना। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आरबीआई द्वारा रेपो रेट में 25 आधार अंकों की बढ़ोतरी की गई है। किसके द्वारा की गई है? आरबीआई के द्वारा की गई है। रेपो रेट में 25 आधार अंकों की बढ़ोतरी की गई है। और हम देख रहे हैं कि टाइम टाइम पर जो आरबीआई है वो क्या कर रहा है, तो मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए, मतलब महँगाई की जो दर है उसको कंट्रोल करने के लिए अल्पकालिक उधार दर में लगातार वृद्धि किया जा रहा है। तो इसी प्रक्रिया में आगे बढ़ते हुए आरबीआई ने ये डिसीजन लिया है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि ब्रिटेन के रॉयल मेल ने क्या किया है। किंग चार्ल्स थर्ड की जो पिक्चर है उसको प्रदर्शित करने के लिए डाक टिकटों को रिलीज करा है, ठीक है, जिसमें सम्राट का सिर और स्टैम्प का मूल्य और बारकोड नजर आएगा।
नेक्स्ट हम बात करेंगे नासा और इसरो के बारे में, जिनका एक ज्वाइंट प्रोजेक्ट चल रहा है, निसार। निसार का फुल फॉर्म क्या है? NASA ISRO synthetic aperture radar, यानी एक ऐसा उपग्रह है जिसके माध्यम से पृथ्वी की पपड़ी, बर्फ की चादर और जो पारिस्थितिकी तंत्र से रिलेटेड जो जानकारियाँ हैं वो इस उपग्रह के माध्यम से दी जाएँगी। कहा जा रहा है कि सितंबर में इस उपग्रह को लॉन्च कर दिया जाएगा और फरवरी 2023 के अंत तक ये भारत में आ जाएगा। हाल ही में एच फाइव एन वन, ये क्या है? ये बर्ड फ्लू का ही एक प्रकार है। तो H five N one bird flu virus के कारण पेरू के समुद्री लायन और जंगली पक्षियों की मौत हुई है। कहाँ पर हुई है? पेरू में हुई है। और वहाँ पर जो प्राकृतिक संरक्षण क्षेत्र है सरनप, वो जो एजेंसी है उसके अनुसार ये बताया गया कि जो आठ संरक्षित तटीय क्षेत्र हैं पेरू के, वहाँ से पचपन हजार मृत पक्षियों की खोज की गई है रेंजरों के द्वारा। और साथ में ही जो सात संरक्षित समुद्री क्षेत्र है वहाँ पर पाँच सौ पचासी समुद्री लॉयन के भी आ, की भी मृत्यु होने की न्यूज मिली है, जिससे ये कहा जा रहा है कि H H five N one जो बर्ड फ्लू है इसका वायरस फैल गया है और जिसकी वजह से इन पक्षियों की और इस समुद्री लॉयन की मृत्यु हुई है। एच फाइव एन वन यानी एवियन इन्फ्लुएंजा एक ऐसा इन्फ्लुएंजा है जो पक्षियों में पाया जाता है और इनकी मृत्यु का कारण बनता है। स्पेशली जो खाद्य उत्पादक पक्षी हैं जैसे मुर्गियां, टर्की, बटेर, गिनी पाउल, इनमें ये पाया जाता है। एवियन इन्फ्लुएंजा जो वायरस है उसके बहुत सारे प्रकार हैं जिसको आप देख सकते हैं। साथ ही पेरू के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। तो पेरू के राष्ट्रपति दीना बोलुआर्टे हैं, राजधानी लीमा है और यहाँ की मुद्रा न्यूवोसोल है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं सफदरजंग अस्पताल के बारे में। वहाँ पर क्या किया जा रहा है? देखो हमारे जो आयुष मंत्री हैं वो कौन है? सर्बानंद सोने सोनोवाल जी हैं। और जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं वो कौन है? मनसुख मंडाविया है। तो उन्होंने संयुक्त रूप से उद्घाटन किया किस चीज का? एकीकृत चिकित्सा विभाग का उद्घाटन किया है। कहाँ पर? नई दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में सात फरवरी को। अच्छा, ये क्या होगी? तो ये एक ऐसी एकीकृत चिकित्सा पद्धति है जिसके माध्यम से एलोपैथ के साथ साथ में जो भारत की प्राचीन आयुर्वेदिक या जो प्राचीन तरीके हैं चिकित्सा के, उपचार के, उसको मिलकर मरीजों का इलाज किया जाएगा। आयुष मंत्रालय के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इसकी स्थापना 9 नवंबर 2014 को की गई थी। इसका जिसका उद्देश्य था कि जो भारत की पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियाँ हैं उसको फिर से क्या किया जाए, पुनर्जीवित किया जाए और समग्र स्वास्थ्य के लिए आयुष का आधुनिक चिकित्सा के साथ में एकीकरण एकीकृत चिकित्सा है।
वीवीसी साल के सर्व सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों के रूप में कुछ लोगों को नॉमिनेट किया गया है, जो भारत की खिलाड़ी हैं, जिनमें किसके नाम है? विनेश फोगाट, साक्षी मलिक, पीवी सिंधु, मीरा चानू, मीराबाई चानू और निकहत जरीन के नाम है। अभी नॉमिनेशन किया गया है, फाइनल लिस्ट आनी बाकी है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं के सत्यनारायण राजू के बारे में, जिनको केनरा बैंक ने अपना नया सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया है। ये एल वी प्रभाकर की जगह लेंगे। केनरा बैंक की स्थापना 1906 में श्री अम्मेम्बल सुब्बा राव के सुब्बा राव पई के द्वारा की गई थी और एक अप्रैल 2020 में सिंडिकेट बैंक के साथ में केनरा बैंक को मर्ज कर दिया गया था, जिससे केनरा बैंक देश का सबसे देश का चौथा सबसे बड़ा बैंक बनकर उभरकर सामने आया था। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है। रिलायंस जियो और जी एस एम ए के बारे में बात करेंगे, जिन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है, किस लिए? डिजिटल स्किल प्रोग्राम को स्टार्ट करने के लिए। जो जी एस एम ए है वो connected women connected women commitment के लिए काम करती है, ठीक है। अब इसके तहत क्या किया जाएगा? इसके तहत जो ग्रामीण महिलाएँ हैं और इसके साथ साथ में जो हाशिए पर रखे हुए लोग हैं या निम्न आयु वर्ग के लोग हैं, उनको डिजिटली ट्रेंड किया जाएगा इस, इसके माध्यम से। अच्छा, दस राज्यों में स्टार्ट भी कर दिया गया है रिलायंस जियो और जी एस एम ए के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि जो भारतीय अमेरिकी स्कूल छात्रा है जिनका नाम है नताशा पेरियान यागम, उनको दुनिया के सबसे प्रतिभाशाली छात्रों में आ, में जगह मिली है और इन्होंने John Hopkins Hopkins centre for talent youth का एग्जाम दिया था, जिसके द्वारा इनको सेलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो पाकिस्तान के विकेट कीपर बल्लेबाज हैं कामरान अकबर, उन्हों अक, अकमल, उन्होंने घोषणा करी है कि वो क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लेंगे और इनका पीसीबी में सिलेक्शन हो गया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में सदस्य के रूप में। इसके बाद इन्होंने ये डिसीजन लिया है। वकील लक्ष्मण चंद विक्टोरिया गौरी, जो काफी ज्यादा विवादों में रही हैं, उनको मद्रास उच्च न्यायालय के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण करा दी गई है। इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। टेलीग्राम लिंक दिया गया है जहां पर पीडीएफ के रूप में जो मटेरियल है वो प्रोवाइड कराया जाता है, तो आप वहां से नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं और अपने अपना रिवीजन भी कर सकते हैं। Thank you.